नमस्कार दोस्तों, आपको civil design and build YouTube channel में स्वागत है। हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि प्लास्टरिंग जो है वो कैसे करें और उसका क्या-क्या चैलेंज आ सकता है प्लास्टरिंग करते वक्त और क्या-क्या चीज़ में ध्यान देना है प्लास्टरिंग करने से पहले और प्लास्टरिंग हो जाने के बाद। ये हमारा वीडियो का part 1 वीडियो है। नेक्स्ट पार्ट का वीडियो में बताएंगे कि कितना लेबर, कितना मिस्त्री और कितना बोरा सीमेंटी, कितना सैंड, कितना क्यूबिक फीट सैंड में कितना सीमेंटी लगेगा, कितना स्क्वायर मीटर में प्लास्टर में कितना सीमेंट लगेगा, कितना बालुआ लगेगा, वो हम आपको नेक्स्ट पार्ट के वीडियो में बताएंगे। ये हम लोगों का part 1 है। प्लास्टर शुरू करने से पहले वाल को एकदम अच्छा से पानी में क्यूरिंग करना चाहिए, तराई करना चाहिए एकदम अच्छा से, ताकि उसमें लगा हुआ धूल कोई भी हो वो सब वॉश आउट हो जाए। वाल को अच्छा से पानी में भिगाना चाहिए ताकि ब्रिक का वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी रिड्यूस हो जाए, ताकि प्लास्टर का मोटार में से पानी सोख ना पाए। इसलिए हम लोग को थ्रोली वाटर से उसको भिजाना चाहिए। सरफेस में प्लास्टर करेंगे उस सरफेस को हम लोगों को विजुअल इंस्पेक्शन अच्छा से करना चाहिए और देखना चाहिए टच करके कि वह ब्रिक और मोटार के बीच में जो एकदम सरफेस प्लेन है कि रफ है। यदि सरफेस एकदम प्लेन है तो वहाँ पर हम लोगों को थोड़ा ग्रूव, ग्रूव जैसा देना चाहिए ताकि प्लास्टर का मोटार और ब्रिक और ब्रिक का मोटार के बीच में एक प्रॉपर बॉन्डिंग हो जाए। और हम लोग को ये भी देखना है कि कहाँ पर जैसे कि कोई सरफेस में कोई वाल अच्छा से नहीं जोड़ा है तो उसको क्या करना है, कट करके एक लेवल प्रॉपर लेवल में लेके आना है ताकि हम लोग का प्लास्टर का सरफेस एकदम स्मूथ हो।
तो प्लास्टर
करते वक्त एक बात ध्यान रखना चाहिए कि हम लोग का सीलिंग का जो प्लास्टर है उसका मोटार का रेशियो रिच होना चाहिए वाल के कंपेयर में। जैसे कि सीलिंग का प्लास्टर का ratio one is to four, one is to three रख सकते हैं और वाल के लिए one is to five, one is to six रख सकते हैं। ये और यदि बाहर का वेदर जहाँ पर वेदरिंग का इफेक्ट हो वहाँ पर वाल का भी ratio one is to five, one is to four रख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखिएगा। और एक बात, प्लास्टर का मोटाई कितना रहना चाहिए, तो प्लास्टर का मोटाई जो है कम से कम साढ़े बारह एम एम रहना चाहिए। जैसे सीलिंग का सरफेस एकदम अच्छा से मिला हुआ है तो छः आठ एम एम में यदि चल सकता है तो ठीक है, नहीं तो कम से कम साढ़े बारह एम एम सीलिंग का प्लास्टर का मोटाई और वाल का भी होना चाहिए। पर सरफेस नहीं मिला है तो बीस M M plaster one is to six के रेशियो में कर सकते हैं, वन इज टू फाइव में भी कर सकते हैं। और बालू जो है, सैंड जो है वो उसमें मिट्टी नहीं होना चाहिए, वो मिट्टी फ्री होना चाहिए और डिजल्व साल्ट सब भी नहीं रहना चाहिए, उसमें किसी तरह के नमक सब डिजल्व नहीं होना चाहिए, नहीं तो बाद में इफ्लुएंस के थ्रू बाहर प्लास्टर में उजल उजला उजला प्रकार का नमक निकलता रहता है, और इसी हिसाब से जो है अच्छा से बालू को जाली में चाल लेना है, छन्नी में चाल लेना है, ताकि एक प्रॉपर ग्रेडिंग बालू का बना रहे।
तो प्लास्टर में बाद में क्रैक आने का रीज़न मैं बताता हूँ। अभी ये जो देख रहे हैं, ये जो डोर के लिए क्लैंप जो कॉलम में दिया हुआ है, और इस और यहाँ पर ये यदि ये की वजह से प्रॉपर बॉन्डिंग नहीं हो पाएगा और बाद में आने वाला दो चार वर्ष में क्या होगा, यहाँ पर से क्रैक डेवलप होना शुरू हो जाएगा।
जैसे कि लेवल अच्छा है, सटा हुआ है, तो यहाँ पर चिकन मेश वायर दे के प्लास्टर कंटिन्यू कर सकते हैं इस जगह ऐसे ऐसे।
नहीं तो मेन रीज़न वही पर होगा जहाँ से आपका प्लास्टर में श्रिंकेज या फिर क्रैक, विजिबल क्रैक सब आने के लिए शुरू होगा। इसलिए दो चार चीज़ सब एकदम सेंसिटिव चीज़ सब है जो ध्यान देने वाला बात था, मैंने आपको बता दिए। और ये जो है हमारा part 1 है वीडियो का, और नेक्स्ट पार्ट में आपको नॉर्म्स और स्पेसिफिकेशन में क्या सब कहता है, इंजीनियरिंग नॉर्म्स और स्पेसिफिकेशन में, और कितना, कितना स्क्वायर फीट में कितना लेबर मिस्त्री लगेगा, वो मैं आपको डिटेल वीडियो सेकेंड पार्ट में लेकर आऊँगा। क्योंकि अभी जैसे आपको अपना घर में प्लास्टर करवाना है तो देखते होंगे कि कोई भी ठेकेदार है आपको, आपको बोलता है कि 1 लाख लगेगा, 2 लाख लगेगा, पर कितना स्क्वायर मीटर में, एक से स्क्वायर मीटर में आपको कितना लेबर, कितना मिस्त्री, कितना बोरा सीमेंट लगेगा, वो नॉर्म्स के हिसाब से मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूँगा। ये हमारा part 1 है।